अस्सलाम वालेकुम। आज से हम अपनी फर्स्ट ईयर की सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, complete lectures of first year. सबसे पहले जो हम चैप्टर डिस्कस करेंगे वो हमारे पास है चैप्टर नंबर वन, जिसका नेम है number system. अब हम हम डिस्कस करेंगे कि number system हमारे पास क्या होते हैं। जो हम नेचुरली नंबर्स को डिस्कस करते हैं वो हम डिस्कस करते हैं वन वन से, ठीक है, क्योंकि जब भी हमारी काउंटिंग स्टार्ट होती है वो कहाँ से होती है, वन से। या कोई भी चीज़ का हम स्टार्ट लें कहाँ से, फर्स्ट से ही स्टार्ट लेते हैं। लाइक अब हम फर्स्ट ईयर का चैप्टर स्टार्ट करें तो कौन सा चैप्टर, बुक का चैप्टर नंबर भी क्या है, वन है। सबसे पहले जो वन से स्टार्ट नंबर्स होते हैं नेचुरली, उनको हम क्या कहते हैं, नेचुरल नंबर्स। नेचुरल नंबर्स को हम डिनोट कैसे करते हैं, कैपिटल एन से, और ये स्टार्ट होते हैं वन से, one two three up to so on चलते ही जाते हैं। अब आप देखें, अगर हम इस नेचुरल नंबर में टू है, ठीक है, टू में से वन को सब्ट्रैक्ट करें, टू में से सब्ट्रैक्ट किया वन को तो हमारे पास क्या रह गया, वन। इसी तरह अगर हम थ्री में से टू को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या रह जाएगा, वन। इसी तरह अगर हम फोर में से टू को सब्ट्रैक्ट करेंगे, फोर में से टू तो वो आ जाएगा टू। अब देखें वन भी अंदर है हमारे पास, टू भी अंदर है। इसी तरह ही अगर हम फाइव में से थ्री को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो भी हमारे पास क्या आएगा, टू आएगा, ठीक है। यानी कि इसी तरह अगर हम नंबर्स को आपस में सब्ट्रैक्ट करते हैं या ऐड, तो वो हमारे पास इन्हीं नंबर्स में इंक्लूड होंगे। अगर हम वन में से वन को माइनस करें तो वो क्या आएगा हमारे पास, ज़ीरो, ठीक है। अब ज़ीरो जो है वो हमारे पास इन नंबर्स में इंक्लूड नहीं है। सो ऐसे नंबर जिनमें ज़ीरो इंक्लूड होता है वो नंबर्स क्या होते हैं हमारे पास, होल नंबर्स। होल नंबर्स को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, कैपिटल डब्ल्यू से। ज़ीरो और आगे क्या है, नेचुरल नंबर्स। सो ये तो हमारे पास हो गए whole number. Next further whole number से जो नेक्स्ट टाइप number system की है वो हमारे पास क्या है, अब इसमें ज़ीरो भी इंक्लूड है और पॉजिटिव नंबर्स भी। अगर हम टू में से वन को सब्ट्रैक्ट करते हैं वो तो हमारे पास आ जाएगा वन। अगर हम वन में से टू को सब्ट्रैक्ट करें तो वो हमारे पास क्या आएगा, माइनस वन। इसी तरह हम थ्री में से टू को सब्ट्रैक्ट करेंगे वन, अगर टू में से माइनस थ्री को करेंगे तो वो क्या आएगा, माइनस वन। अगर फाइव में से थ्री को सब्ट्रैक्ट करते हैं तो वो क्या आएगा हमारे पास, टू। और इसी तरह अगर थ्री में से माइनस फाइव सब्ट्रैक्ट करेंगे वो हमारे पास आएगा माइनस टू। मतलब हमारे पास नेगेटिव नंबर्स भी आ सकते हैं। सो, ऐसे नंबर्स जिनको सब्ट्रैक्ट करने से अगर हमारे पास नेगेटिव नंबर्स आ रहे हैं तो उनके लिए हमने एक अलग number system ड्राइव किया। वो हमारे पास number system क्या है, इंटीजर्स नंबर। इंटीजर्स नंबर्स को हम जी से डिनोट करते हैं और इसमें हमारे पास होल नंबर मीन जीरो और नेचुरल नंबर्स भी आ जाते हैं सारे, क्योंकि अगर जीरो ऐड कर दें नेचुरल नंबर में तो वो हमारे पास क्या बन जाते हैं, होल नंबर्स। और उसके साथ ही अगर हम नेगेटिव नंबर्स को ले आएं तो ये सारा जो सेट इसमें पॉजिटिव और negative number with zero include हों वो हमारे पास क्या होते हैं, इंटीजर्स नंबर। नेक्स्ट है हमारे पास रैशनल नंबर्स, इंटीजर नंबर से फर्दर टाइप। अब रैशनल नंबर्स हमारे पास क्या होते हैं, एक तो हो गए हमारे पास, हमने डिस्कस किया नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर किससे स्टार्ट हो रहे थे, वन से, one two three up to so on. Whole number क्या थे जिसमें हमारे पास जीरो आ गया था, वो हमारे पास क्या थे, होल नंबर्स। इस तरह इंटीजर्स क्या थे जिसमें हमारे पास negative number minus one, zero, one, two, three up to so on, ये थे हमारे पास इंटीजर्स। अगर हम इससे भी फर्दर टाइप मीन इन जो नेचुरल नंबर, ये जो इंटीजर्स हैं हमारे पास या नेचुरल नंबर्स, इनके बिटवीन भी कोई ना कोई नंबर्स होंगे। उन नंबर्स को डिस्कस करने के लिए कौन सी टाइप हमारे पास है, रैशनल नंबर्स। अब ये हमने नंबर्स लिख लिया इंटीजर्स, ठीक है। लाइक हमारे पास जीरो और वन के दरमियान भी कोई ना कोई नंबर है, वो क्या है, वन बाय टू। इस तरह जीरो और वन बाय टू के बिटवीन भी कोई ना कोई नंबर है, वो क्या है, वन बाय फोर। सो इस टाइप के नंबर्स जो हमारे पास इंटीजर्स के बिटवीन हैं उनको हम क्या कहते हैं, रैशनल नंबर्स। रैशनल नंबर्स को हम डिनोट कैसे करते हैं, कैपिटल क्यू से, सॉरी क्यू से, ठीक है। अब इसकी डेफिनेशन क्या है, रैशनल नंबर्स की डेफिनेशन है a numbers which can be written in the form of P by Q. P by Q mean fraction form में हम इनको लिख सकते हैं। And P and Q belongs to Z. Z क्या है हमारे पास, सेट ऑफ इंटीजर्स, जो क्या है पॉजिटिव नंबर भी हो सकते हैं और नेगेटिव नंबर्स भी हो सकते हैं। इसी तरह Q is not equal to zero. Q हमारे पास क्या है, डिनोमिनेटर। मेन रैशनल नंबर्स में कंडीशन क्या दी गई है कि जो पी क्यू होंगे वो हमारे इंटीजर्स में बिलोंग करते हैं, मतलब पॉजिटिव नंबर्स भी हो सकते हैं और नेगेटिव भी। और जो डिनोमिनेटर है वो is not equal to zero होगा। मीन अगर जीरो आ जाएगा डिनोमिनेटर में तो हमारे पास क्या हो जाएगा, जो नंबर्स होंगे वो अनडिफाइंड हो जाएंगे। एग्जाम्पल है हमारे पास two, three, under root sixteen, one by two. Under root आप देखें फुल फुल जो है वो क्या है, सॉल्वेबल है। सिक्सटीन का क्या है, फोर है। इस तरह थ्री है, वन बाय टू है। अब देख सकते हैं आप, ये तो आप कहेंगे टू है just P by Q form में तो है नहीं, और हम देख सकते हैं कि हम जो टू है उसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं टू बाय वन, क्योंकि अगर वन को डिवाइड करेंगे टू से तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, टू ही आएगा। सो ये तो हमारे पास हो गए रैशनल नंबर्स।
रैशनल नंबर से फर्दर नंबर जो हमारे पास वो क्या है, इरेशनल नंबर्स। इरेशनल नंबर्स क्या होते हैं? A number which can not be written in the form of P by Q, P Q belongs to Z and Q is not equal to zero. Mean हमारे पास इसको हम क्या है पी बाई क्यू फॉर्म में नहीं लिख सकते। मीन जो हमारे पास नंबर होंगे वो क्या होंगे, उनकी फ्रैक्शन सोल्वेबल नहीं होगी। अब लाइक हमारे पास क्या अंडर रूट टू, ठीक है, under root two as it is ही रहेगा। इसका जो है आपके पास जब इसको आप सोल्व करेंगे तो ये है आपके पास इसका जो आंसर आएगा या infinite many numbers type form में आएगा। इसी तरह अंडर रूट थ्री भी इरेशनल नंबर की एग्जांपल है, सेवन बाय अंडर रूट फिफ्टीन भी क्या है, इरेशनल नंबर की ही एग्जांपल है। मीन इस फॉर्म में जो अंडर रूट फॉर्म में नंबर्स लिखे जाते हैं उनको हम क्या कहते हैं, इरेशनल नंबर्स। नेक्स्ट है हमारे पास, हम डिस्कस करेंगे जहां से हमने स्टार्ट किया था नेचुरल नंबर से, ठीक है। एक कंप्लीट चेन को डिस्क्राइब करते हैं नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर में अगर हमने जीरो का ऐड किया तो वो हमारे पास क्या आ गए थे, होल नंबर। होल नंबर में अगर हमने नेगेटिव नंबर्स इंक्लूड कर दिए थे वो क्या थे, इंटीजर्स। और इंटीजर्स में हम से हमने क्या ड्राइव किए थे, रैशनल और इरेशनल नंबर्स। अगर हम रैशनल और इरेशनल नंबर्स को मिला के लिखते हैं तो ये हमारे पास क्या बनते हैं, सेट ऑफ रियल नंबर, ठीक है। सेट ऑफ रियल नंबर जो है वो मेन टाइप है number system की, इसी में ही सारे नंबर्स इंक्लूड है, नेचुरल भी, होल भी और इंटीजर में। सो इसी नंबर्स को ही हमने ब्रेक करके इन फॉर्म में लिखा हुआ है और अगर इनको हम कंबाइन कर दें तो वो हमारे पास क्या बन जाते हैं, रियल नंबर्स, ठीक है। हर रियल नंबर जो है वो रैशनल नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि वो हो सकता है इरेशनल हो, और हर रियल नंबर इरेशनल भी नहीं हो सकता क्योंकि हो सकता है वो रैशनल हो। सो हर रैशनल और इरेशनल नंबर जो है वो रियल नंबर हो सकता है, लेकिन हर रियल नंबर जो है वो रैशनल नहीं हो सकता या इरेशनल, क्योंकि वो या तो इरेशनल होगा या इरेशनल होगा, दोनों ये नहीं होगा। हम ये कंडीशन नहीं कह सकते स्पेसिफिकली कि या तो वो सिर्फ रैशनल ही होगा या इरेशनल ही होगा, क्योंकि वो पॉसिबिलिटी पे डिपेंड करता है कि वो नंबर रैशनल है या इरेशनल है। आज का लेक्चर हमारा यहीं तक है। नेक्स्ट फर्दर हम जो है डिस्कस करेंगे इसकी decimal representation of rational and irrational numbers. Thank you.